इन्वेस्ट हरियाणा कार्यक्रम, सीएम मनोहर लाल ने की निवेशकों से बातचीत। अबू धाबी में एल्डर हेडक्वार्टर पर की मुलाकात। दुबई में वर्किंग स्किल को लेकर होगी बैठक। हरियाणा के कौशल युक्त युवाओं को प्लेसमेंट की तलाश। तो वहीं दुबई में प्लेसमेंट की संभावना तलाशने का प्रयास यहां पर किया गया है। डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला भी सीएम के साथ इस दौरान वहां पर मौजूद रहे। तो ये बड़ी और अहम खबर आपको बता रहे हैं। तो दुबई में वर्किंग स्कूल को लेकर होगी बैठक। हरियाणा के कुशल युवाओं के लिए अवसर यहां पर तलाशे जा रहे हैं। तो वहीं आपको बता दें कि सीएम मनोहर लाल ने निवेशकों से बातचीत भी की है। अबू धाबी में एल्डर हेडक्वार्टर पर यह मुलाकात हुई है। तो वहीं दुबई में वर्किंग स्किल को लेकर बैठक होगी, जो हरियाणा के कौशलयुक्त युवाओं के लिए संभावनाएं ढूंढने का प्रयास यहां पर किया जा रहा है। तो दुबई में हुआ इन्वेस्ट हरियाणा कार्यक्रम। साथ ही आपको बता दें कि सीएम मनोहर लाल के साथ डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला भी मौजूद रहे। इस वक्त की बड़ी और अहम खबर। तो तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं जहां सीएम मनोहर लाल इस कार्यक्रम में मौजूद रहे। तो साथ ही साथ डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला भी यहां पर मौजूद रहे। वहीं आपको बता दें कि सीएम मनोहर लाल ने निवेशकों से बातचीत की है। दुबई में वर्किंग स्किल को लेकर की भी बैठक आयोजित की जाएगी।
एजुकेशन में बहुत प्रगति हो रही है देश में। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी भी दो हज़ार बीस प्रधानमंत्री जी ने हमको दी है। तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के ऊपर काम बहुत सालों से चल रहा है, लेकिन लागू करने का काम अब आकर के हो रहा है। इन नेक्स्ट फाइव इयर्स, यानी हम तो तीन साल में ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव तक ही नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को सब लागू कर देंगे। उसके बाद एक एक नेशनल स्पिरिट का एक व्यक्ति, एजुकेटेड व्यक्ति देश और दुनिया में कहीं भी काम कर सकता है। Skilling, Haryana is the first state जहां हमने स्किल यूनिवर्सिटी अपनी बनाई है।
प्रदेश के अतिरिक्त मुख्य सचिव एवं खरीफ सीजन की फसल खरीद को लेकर नियुक्त अधिकारी महावीर सिंह ने मात नहेल अनाज मंडी का दौरा किया। अतिरिक्त मुख्य सचिव ने जिले में फसल खरीद से जुड़े इंतजामों की समीक्षा करते हुए मेरी फसल मेरा ब्यौरा पोर्टल पर दर्ज जानकारी, किसानों की सुविधा के लिए मंडीवार इंतजामों, खरीद एजेंसी की तैयारियों और किसानों को फसल के भुगतान के संबंध में विस्तार से जानकारी ली। साथ ही अतिरिक्त मुख्य सचिव महावीर सिंह ने जिला प्रशासन व एजेंसियों के अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश देते हुए कहा कि मंडी में किसानों के लिए पीने के पानी, स्वच्छता, नमी मापक यंत्र, आदि का उचित इंतजाम करने के भी उन्होंने निर्देश दिए हैं। तो ये खबर आपको बता रहे जहां अतिरिक्त मुख्य सचिव ने मंडी का दौरा किया, तो वहीं मात नहेल अनाज मंडी का उन्होंने दौरा किया। ये तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं जहां पर उन्होंने अधिकारियों को निर्देश भी दिए और साथ ही साथ किसानों को किसी तरह की कोई समस्या ना हो इसलिए सभी व्यवस्थाओं के इंतजाम करने के भी यहां पर निर्देश दिए गए।
आपका एक तारीख को आया मार्केट कमेटी से
जी। मार्केट कमेटी से चेकिंग।
अच्छा, आप परचेज करवाओ, तीन दिन से पड़ा हुआ है माल। अरे जो बात सफा बता यार, छब्बीस किस तरह इधर नेल की मंडी के दौरे के दौरान में किसानों ने दो बातें हमारे सामने रखी हैं कि किसी वजह से टेक्निकल हिच की वजह से ये काम चालू नहीं हो पाया, लेकिन आज ये परचेज का काम शुरू हो गया है और मैंने <clears throat> मौके पर जो हमारे अधिकारी हैं उनको निर्देश दिए हैं कि तुरंत इसमें फुर्ती से ये कार्रवाई की जाए और किसी भी किस्म की कोई दिक्कत है तो उसका तुरंत उसका समाधान किया जाए। परचेज करवाओ, तीन दिन से पड़ा हुआ है माल।
रुक कर लेते बड़ी खबर का। बड़ी खबर फतेहाबाद से। हर खबर की खबर का असर, धान की खरीद में हो रही थी देरी, प्रमुखता से खबर दिखाने पर असर हुआ है। किसानों की फसल खरीद अब शुरू हो चुकी है। किसान पिछले तीन दिनों से परेशान थे, लेकिन अब अधिकारियों ने खरीद एजेंसियों को निर्देश दे दिया है। तो ये बड़ी और अहम जानकारी आपको बता रहे फतेहाबाद से, जहां हर खबर की खबर का असर देखने को मिला है। तो अधिकारियों ने खरीद एजेंसियों को निर्देश भी दिए हैं। धान खरीद में पहले देरी हो रही थी, जिस वजह से किसान परेशान थे, लेकिन अब इस खबर को हर खबर ने प्रमुखता से दिखाया, जिसके बाद इसका असर भी देखने को मिला है, क्योंकि किसानों की फसल खरीद अब शुरू हो गई है। किसान पिछले तीन दिनों से फसल खरीद न होने पर परेशान थे। तो अधिकारियों ने खरीद एजेंसियों को अब निर्देश भी दे दिया और साथ ही साथ आपको बता दें कि अब फसल खरीद जो है वो शुरू कर दी गई है। बड़ी खबर आपको बता रहे जहां हर खबर की खबर का असर देखने को मिला है। जहां धान की फसल खरीद ना होने से किसान परेशान थे, तो वहीं हर खबर ने इस खबर को प्रमुखता से दिखाया और जिसके बाद इसका असर भी देखने को मिला है। आपको बता दें कि अब अधिकारियों ने इसके निर्देश दे दिए और साथ ही साथ अब जो धान की खरीद है वो भी शुरू हो चुकी है। तो किसान धान खरीद में हो रही देरी से परेशान थे।
ना माल आ रहा है, ना कोई सुनाई हो रही, ना कोई बात। हम सारे जितने भी लेबर वाले सारे के सारे बेले बैठे हैं। कभी खोल देते हैं, कभी इकट्ठी कर देते हैं, कभी खोल देते हैं, कभी इकट्ठी कर देते हैं। कोई सुनाई नहीं हो रही हमारी, कुछ भी नहीं हुआ जी, कुछ भी।
तुलाई शुरू नहीं हुई।
पक्का।
शनिवार को प्रशासनिक अधिकारियों ने ये कहा था भी सोमवार सुबह हम दस बजे खरीद शुरू कर देंगे, लेकिन जिस हिसाब से मुझे इनका लग रहा है हालात है, ये आज क्या कल भी खरीद शुरू नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ना तो इन्होंने अभी तक मिल अलाट की है और ना ही कोई ये संतोषजनक जवाब दे पा रहे हैं।
होटल में अपने निवास स्थान पर कांग्रेस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष उदय भान ने एक बार फिर सरकार को कटघरे में खड़ा किया, जहां उन्होंने कहा कि उपचुनाव कांग्रेस पार्टी ही जीतेगी और इस उपचुनाव में भाजपा पार्टी को हार का सामना करना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि वो इस उपचुनाव में महंगाई, बेरोजगारी, शिक्षा, स्वास्थ्य, इन सभी मुद्दों को लेकर जमीनी स्तर पर उतरेंगे और प्रदेश में परचम लहराएगी कांग्रेस पार्टी। तो होडल से खबर आपको बता दें, जहां प्रदेश अध्यक्ष उदय भान ने सरकार पर निशाना साधा है, आमजन की आवाज बनकर उतरेगी पार्टी, ऐसा भी उन्होंने कहा है।
बस बस। हमारा तो पहले से ही इस पर विचार मंथन चल रहा है, लोगों के बीच में जा रहे हैं। दीपेंद्र हुड्डा जी जो हमारे मेंबर पार्लियामेंट है, उनके भी वहां पर दौरे हुए, मैंने भी वहां पर वर्कर मीटिंग ली है। तो हम सब लोगों के टच में हैं और आप देख रहे हो कि किस तरह से आदमपुर के जो लोग किस तरह से कांग्रेस पार्टी की तरफ आ रहे हैं। सबसे पहले राजवीर सिंह रूडी मार्केट कमेटी के चेयरमैन आए, करण सिंह रनोलिया करण सिंह रनोलिया जो कि दो हज़ार चौदह में बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़े थे और माटी कला बोर्ड के चेयरमैन भारतीय जनता पार्टी के तरफ थे।
रुक कर रहे थे बड़ी खबर का, तो वन्य जीव सप्ताह के मौके पर सीएम मनोहर लाल ने तोहफा दिया। ये बड़ी और अहम जानकारी, वन्यजीव सप्ताह पर सीएम मनोहर का तोहफा, हरियाणा के चिड़ियाघरों में निःशुल्क मिलेगा प्रवेश, दो से आठ अक्टूबर तक विजिटर एंट्री फ्री रहेगी। तो भाई वन्यजीव सप्ताह पर सीएम मनोहर ने ये तोहफा दिया है। ये बड़ी और अहम खबर आपको बता रहे, जहां हरियाणा के चिड़ियाघरों में प्रवेश जो होगा वो निःशुल्क होगा। तो दो से आठ अक्टूबर तक विजिटर एंट्री फ्री रहेगी। वन्यजीव सप्ताह पर सीएम मनोहर लाल ने ये तोहफा दिया है। तो हरियाणा के सभी चिड़ियाघरों में दो से आठ अक्टूबर तक विजिटर एंट्री निःशुल्क रहेगी। रुकते हैं छोटे से ब्रेक के लिए, ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे खबरों के साथ।
अरे रंगों का उमंगों का जज्बा कहाँ रुकता है। मन साफ है तेरा अंदर तो बाहर दिखता है। जो अच्छा हो, जो सच्चा हो, आ वही तो दिखता है।
हम निरमा एडवांस हैं, मन की तरह कपड़े भी साफ रखते हैं। निरमा एडवांस।
पंजाब है जसप्रीत का ठिकाना, मुंबई है आदर्श का आशियाना, केरल का गोविंदन निवासी, कोलकाता में जन्मे है काशी। हर हिंदुस्तानी की शान ए आर बी बियरिंग्स जोड़े सारा हिंदुस्तान।
Hey Mom! Hey, look, I can download a song really fast. I can make dosas faster. Must be joking. Bus three easy steps. Mix with water, spread batter, fry. Uh, uh, गाना डाउनलोड हुआ? नहीं, पर तब तक मैं इडली बनाती हूँ।
हमने बनाया किड्स से।
अगर आप पत्रकारिता के क्षेत्र में करियर बनाना चाहते हैं तो हम सिखाएंगे आपको इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के हर गुण। जल्दी करें, Sadhana academy for media studies में एडमिशन शुरू हो चुके हैं। सिर्फ कुछ ही सीटें बची हैं, तो देर बिल्कुल ना कीजिए। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है nine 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 one three one seven double zero, nine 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 one three one eight double zero, या फिर आप हमारी website W W W dot Sadhana media dot com पर विजिट कर सकते हैं। आप हमें Noida dot sams at the rate Gmail dot com पर ईमेल भी कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट जॉब प्लेसमेंट की गारंटी। आज ही संपर्क करें।
पंजाब है जसप्रीत का ठिकाना, मुंबई है आदर्श का आशियाना, केरल का गोविंदन निवासी, कोलकाता में जन्मे है काशी। हर हिंदुस्तानी की शान ए आर बी बियरिंग्स जोड़े सारा हिंदुस्तान।
अरे रंगों का उमंगों का, अरे रंगों का उमंगों का जज्बा कहाँ रुकता है। मन साफ है तेरा अंदर तो बाहर दिखता है।
हर रिश्ते का एहसास रखते हैं, हर घर में अपनी पहचान खास रखते हैं। हम निरमा एडवांस हैं, मन की तरह।
ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। रुख कर लेते हैं खबरों की ओर। बहादुरगढ़ के उद्योगपति ने सरकार को चेतावनी दी है। उन्होंने कहा, उद्योगपति और फैक्ट्रियों में काम करने वाले लाखों कर्मचारी सड़क पर आ जाएंगे। उद्योगपतियों ने सरकार को चेतावनी दी है कि अगर ग्रेप कानून में संशोधन नहीं हुआ तो बहादुरगढ़ के उद्योगपति अपनी फैक्ट्रियों को बंद कर देंगे, जिससे लाखों लोग बेरोजगार हो जाएंगे। उद्योगपतियों ने ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान में छूट देने की मांग सरकार से की है। इतना ही नहीं, उन्होंने प्रदेश सरकार को उद्योगपतियों की पैरवी के लिए केंद्र सरकार और एन जी टी के खिलाफ अदालत में जाने की गुहार लगाई है। तो उद्योगपतियों ने सरकार को चेतावनी दी है कि अगर उनकी मांगें नहीं पूरी की गई तो वो सड़कों पर उतरेंगे, प्रदर्शन करेंगे और साथ ही साथ अपनी फैक्ट्रियों को भी बंद कर देंगे, जिससे लाखों मजदूर और कर्मचारी बेरोजगार हो जाएंगे।
तो इस तरीके से सील करनी है तो हम वैसे ही बंद कर देते हैं, हाथ खड़े कर देते। आपको बैठे थे ही, गैस वाले भी थे। तो अभी जैसे वो कह रहे हैं अभी जो भी अप्लाई हुआ है कम से कम तीन महीने उस मीटर को लगेंगे आने में, तो तीन महीने यानी कि दिसंबर तक मीटर ही नहीं लगेंगे और काफी एरिया में अभी लाइन ही नहीं बिछी। तो इस तरीके से कैसे इंडस्ट्री चलेगी, आप समझ सकते हो भाई। जब गैस कनेक्शन ही नहीं है और मीटर लगना है, आज कोई अप्लाई करता है तो उसको तीन महीने मीटर में लगेंगे।
सर, अभी जो ग्रेप सिस्टम लागू हुआ है, हमारा मानना ये है कि जब तक हमने गैस पाइप के लिए अप्लाई किया हुआ है कि जब तक हमारे पास कनेक्शन नहीं आता तब तक कम से कम हमें इस बात की छूट दी जाए कि हम जनरेटर चला सकें। कोई भी व्यापारी जनरेटर चला के खुश नहीं है, उसमें कॉस्टिंग बहुत डबल या ट्रिपल पड़ती है। लेकिन मजबूरी ये है कि ऑटोमेटिकली जब मशीन में माल रॉ मटेरियल फंसा होता है उसको तुरंत चलाना जरूरी होता है, वरना वो मटेरियल निकाल के बाहर फेंकना पड़ता है। और अगर बिजली का यही पावर का यही हाल रहा तो उद्योग बंद करने।
बेमौसम बारिश का प्रभाव अब सब्जियों पर भी पड़ना शुरू हो गया है। दरअसल सोनीपत की सब्जी मंडी में मौसमी सब्जियां भी आसमान को छू रही हैं और आम आदमी की जेब में सीधा जो है वो असर पड़ रहा है, क्योंकि आम आदमी की जेब से ये बाहर हो गई है। ऐसे में रसोई से सब्जियां गायब होती नजर आ रही हैं। तो वहीं सब्जी मंडी में तीस फीसदी ही घर आकर नजर आ रहा है और जिसके चलते व्यापारी भी परेशान चल रहे हैं। तो सोनीपत से खबर आपको बता रहे हैं, जहां पर मौसमी सब्जियां भी अब महंगी होती जा रही है और ऐसे में अब सीधा सीधा असर इसका आम आदमी की जेब पर भी पड़ता नजर आ रहा है।
हुई ना, उनमें सारी सब्जी खराब हो गई। बेल जो बेलों की सब्जी सारी ए टू जेड महंगी हो रही है। और तोरी अस्सी किलो घिया घिया पचास साठ रुपए किलो घिया हो रही है, भिंडी महंगी हो रही है, सारी सब्जी महंगी हो रही है, बारिश की सारी महंगी हो रही है।
बात करें भिंडी क्या भाव है, शिमला मिर्च क्या भाव है,
शिमला मिर्च एक सौ चालीस रुपये किलो है, भिंडी साठ रुपये किलो चल रही है, साठ पचास रुपये किलो भिंडी चल रही है, गोभी सौ एक सौ बीस रुपये गोभी चल रही है।
गोभी क्या भाव है?
आजकल घिया तोरी भिंडी चल रही है, घिया चल रही है पचास रुपए किलो, तोरी अस्सी रुपए किलो चल रही है, देसी तोरी सौ रुपए चल रही है।
तोरी इतनी इतनी महंगी क्यों चल रही है, किस कारण से?
इस इस टाइम पैदावार कम होती है और खाने वाले की संख्या बढ़ जाती है।
भाई सब्जी का तो ऐसा है भाई कि एकदम दाम सुन करके खाने का ही नहीं करता। साठ रुपये किलो, अस्सी रुपये किलो, सौ रुपये के खावे के ले जावे। टमाटर बीस रुपये किलो है, साठ रुपये किलो टमाटर बिक रहा बताओ। बगैर टमाटर के सब्जी में स्वाद नहीं आवे। बहुत ज्यादा।
रुक कर रहे थे बड़ी खबर का। जींद से बड़ी खबर, त्योहारों को लेकर बाजारों में लोगों की उमड़ी भीड़, पार्किंग का इंतजाम नहीं होने से लोग परेशान हो रहे हैं, लोगों को काफी परेशानी हो रही है और ऐसे में प्रशासन और नगर परिषद कोई भी सुध लेते नजर नहीं आ रहे। तो ये बड़ी और अहम जानकारी आपको जींद से बता रहे हैं, जहां त्योहारों के मद्देनजर बाजारों में भीड़ उमड़ रही है और ऐसे में पार्किंग व्यवस्था ना होने से लोग परेशान नजर आ रहे हैं। तो इस वक्त की बड़ी और अहम जानकारी जींद से, त्योहारों को लेकर बाजारों में लगी भीड़, पार्किंग का इंतजाम नहीं होने से लोग परेशान, लोगों को हो रही भारी परेशानी, पार्किंग का इंतजाम नहीं होने से लोग परेशान नजर आ रहे हैं और ऐसे में प्रशासन और नगर परिषद भी इस मामले पर कोई सुध लेते नजर नहीं आ रहे हैं। तो ये बड़ी और अहम जानकारी जींद से आपको बता रही, जहां त्योहारों को देखते हुए लोग खरीदारी करने के लिए बाजारों में पहुंच रहे और ऐसे में बाजारों में काफी भीड़ देखने को मिल रही है। तो वहीं अगर बात की जाए पार्किंग की, तो पार्किंग की व्यवस्था ना होने की वजह से लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है और ऐसे में प्रशासन भी इसकी सुध लेता नजर नहीं आ रहा है। यमुनानगर के साडौरा थाना क्षेत्र में रेत से भरी डंपर ने बाइक सवार दो युवकों को कुचल दिया, जिसमें दोनों युवकों की मौके पर ही मौत हो गई। वहीं मौत के बाद भारी संख्या में ग्रामीण पहुंचे और उन्होंने डंपर को आग के हवाले कर दिया और सड़क पर जाम लगा दिया। मामले की सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने आरोपी डंपर चालक के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। तो यमुनानगर से खबर आपको बता रहे हैं और तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं घटनास्थल की, जहां पर रेत से भरे एक डंपर ने दो युवकों को कुचल दिया और जिससे दोनों युवकों की मौके पर ही मौत हो गई। तो वहीं गुस्साए ग्रामीणों ने डंपर को आग के हवाले कर दिया। हरियाणा के गृह स्वास्थ्य एवं आयुष मंत्री Anil Vij ने नवरात्रि के अवसर पर अपने परिवार के सदस्यों के साथ पंचकुला में श्री माता मनसा देवी मंदिर पहुंचकर पूजा अर्चना की और प्रदेश के नागरिकों की खुशहाली और समृद्धि के लिए मंगल कामना की। और ये तस्वीरें भी आपको दिखाते जहां पर गृह मंत्री माता मनसा देवी मंदिर में पूजा अर्चना करते नजर आए। अपने पूरे परिवार के साथ वो नवरात्रि के नवमी के दिन वहां पर पूजा अर्चना करने के लिए पहुंचे और इस दौरान उन्होंने प्रदेशवासियों की खुशहाली की भी कामना की। सोनीपत के लाट गांव में चौधरी श्यामलाल गवर्नमेंट मॉडल संस्कृति स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों को स्थानीय प्रशासन की उदासीनता की वजह से काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। स्कूल में पढ़ने वाले छात्र सुमित ने शिक्षा मंत्री से गुहार लगाते हुए अपील की है कि स्कूल के खेल मैदान से गंदा पानी निकलवा की निकल, निकलवाया जाए। तो वहीं आपको बता दें कि क्लासरूम में टूटे हुए ब्लैक बोर्ड के साथ ही क्लासरूम में बैठने के लिए डेस्क की व्यवस्था भी की जाए। तो ये मांग जो है वहां के छात्रों ने शिक्षा मंत्री से की है और ये तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं जहां स्कूल के खेल के मैदान में गंदा पानी भरा हुआ है, जिस वजह से बच्चे जो है इस मैदान का इस्तेमाल नहीं कर पा रहे। तो वहीं क्ला, क्लास में भी जो ब्लैक बोर्ड है वो काफी जर्जर स्थिति में है और ऐसे में छात्रों ने मांग की है कि सभी व्यवस्थाएं जो है वो दुरुस्त की जाएं।
सर देखो, मैं तो अभी बारह तेरह दिन से स्कूल में मैंने ज्वाइन किया है एज ए सीनियर लेक्चरर, और अभी जो है जो पहले जो प्रिंसिपल थे मैंने उनसे भी पूछा था और उन्होंने बताया कि अभी उनतीस अगस्त को जो है फीलिंग के लिए और लैट्रिन बाथरूम के लिए और जो है प्लेग्राउंड के लिए ठीक करने के लिए जो है उन्होंने प्रपोजल सरकार के पास भेजा हुआ है और हम भी अपनी तरफ से पूरे एफर्ट्स कर रहे हैं।
पानी भरा हुआ है यहाँ पर। हम एक ही ग्राउंड था हमारा खेलने का, वह भी भर गया। स्टेज भी देखो कैसे भरा हुआ है। क्लासों में भी बास आती है, यहाँ पर बहुत गंदगी फैली हुई है,
तो बीमारियां फैलने का डर नहीं है?
बहुत है, बहुत बीमारी।
यहाँ पे टॉयलेट की हालत बहुत गंदी है। यहाँ पे पानी भी नहीं है और इसके ऊपर छत भी नहीं है। यहाँ पे बहुत ज्यादा स्मेल आती है। यहाँ पे कूड़ा भी है और यहाँ पे कभी कभी स्नेक भी निकल आते हैं।
बेटा सफाई होती है कुछ?
नहीं,
बेटा ये कब से है, ये कब से बने हुए हैं ऐसे टॉयलेट?
ये शायद चार पाँच सालों से बने हुए।
रुक कर लेते बड़ी खबर का। जींद से बड़ी खबर, नागरिक अस्पताल में डॉक्टर्स की कमी के चलते मरीज परेशान। पांच चिकित्सकों के अवकाश पर जाने से परेशानी, मरीजों को बिना चिकित्सकों के वापस लौटना पड़ रहा है। पांच विशेषज्ञ चिकित्सकों की छुट्टी पर चले जाने से परेशानी। E N T physician maternity leave पर गई है तो वही पंद्रह सौ से सोलह सौ तक पहुंच जाती है ओ पी डी। मरीजों को परेशानियों का सामना करना पड़ा है। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां नागरिक अस्पताल में डॉक्टरों की कमी की वजह से मरीजों को परेशानी हो रही है। तो पांच चिकित्सकों के अवकाश पर जाने से मरीजों को बिना इलाज के ही वापस लौटना पड़ रहा है। वहीं आपको बता दें कि E N T physician maternity leave पर है और ऐसे में जो ओ पी डी है वो भी पंद्रह सौ से सोलह सौ पहुंच जाती है। तो जींद से बड़ी खबर, नागरिक अस्पताल में डॉक्टर्स की कमी के चलते मरीजों को कई दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। कई मरीज बिना इलाज के घर वापस लौट जाते हैं और ऐसे में गुरुग्राम से बड़ी खबर, साइबर क्रिमिनल एक्टिव, रोजाना सैकड़ों मामले आ रहे सामने। साइबर अपराध में एक सौ छत्तीस प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। पूरे हरियाणा में सबसे ज्यादा गुरुग्राम में साइबर अपराध के मामले सामने आ रहे हैं और ऐसे में साइबर अपराध पर अंकुश लगाने के लिए गुरुग्राम पुलिस का प्लान। अक्टूबर को साइबर अपराध मंथ के रूप में मनाया जा रहा है, जिसमें साइबर अपराध के लिए रोजाना जागरूकता कार्यक्रम भी हो रहे हैं। तो ये बड़ी और अहम जानकारी गुरुग्राम से आपको बता रहे, जहां साइबर क्रिमिनल जो है वो एक्टिव हो चुके हैं, रोजाना सैकड़ों मामले सामने आ रहे हैं और ऐसे में साइबर अपराध में एक सौ छत्तीस प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। तो वहीं हरियाणा में सबसे ज्यादा साइबर क्राइम के मामले गुरुग्राम से सामने आ रहे हैं और ऐसे में अब साइबर क्राइम के मामलों पर अंकुश लगाने के लिए पुलिस ने भी विशेष अभियान चलाया है। अक्टूबर को साइबर क्राइम मंथ के रूप में मनाया जा रहा है और जिसके तहत हर रोज जागरूकता कार्यक्रम भी आयोजित किए जा रहे हैं। तो ये बड़ी और अहम खबर गुरुग्राम से। तो साइबर क्राइम के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। अगर बात की जाए हरियाणा में तो सबसे ज्यादा हरियाणा में गुरुग्राम से साइबर क्राइम के मामले सामने आ रहे हैं और ऐसे में इन मामलों पर अंकुश लगाने के लिए पुलिस द्वारा रोजाना जागरूकता अभियान भी चलाया जा रहा है।
इसमें हमारे पास डी जी पी सर की पहल थी और ए डी जी क्राइम की तरफ से, ओ पी सिंह सर की तरफ से इसमें ये है कि हम जो अक्टूबर का मंथ है इसको साइबर अवेयरनेस मंथ के तरीके से मना रहे हैं। इसका हमारा थीम है सी योरसेल्फ इन साइबर, मतलब साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड जो भी है उसमें हमारा पहला फोकस है लोगों में अवेयरनेस क्रिएट करना, क्योंकि हम जैसे कि देख रहे हैं कि हर दिन की थाउजेंड के आसपास कॉल्स आ रही है साइबर फ्रॉड से रिलेटेड। तो जितनी ज़्यादा अवेयरनेस होगी, सबसे पहला तरीका तो इनको आ, मतलब रोकने का तरीका है कि अवेयरनेस क्रिएट।
खबर दोपहर में फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।